आज हमारे साथ एक पेशेंट हैं जिनका नाम सुमन कटियार है और इनकी उम्र 59 वर्ष है। जब ये हमारे पास आई थी तो इनको कुछ परेशानियां थी। इनकी डायग्नोसिस बनी थी प्रोलैप्स इंटरवर्टिब्रल डिस्क, जिसको हम लोग लेमैन लैंग्वेज में स्लिप डिस्क कहते हैं। इनको L4, L5 और L5S1 के बीच में डिस्क प्रोलैप्स था। हम इनसे ही जानेंगे कि इनको क्या परेशानियां थी। सुमन जी, जब आप यहाँ पे आई थी तो आपको जो परेशानियां थी उनको आप जरा डिटेल में बताइए।
सर, मेरे कमर से पैर तक दर्द जाता था और मैं बैठ नहीं पाती थी, सीढ़ियाँ नहीं चढ़ पाती थी और थोड़ा चलने में मेरे पैर में दर्द होने लगता था।
हाँ।
अब मुझे पहले से आराम है।
अच्छा, आप उनके हस्बैंड आदर्श कटियार जी हैं। आप बताइए मैम के बारे में, क्या परेशानियां थी इनको?
डॉक्टर साहब, इनको परेशानी थी, बैक पेन उनका होता था और पैर तक जाता था।
हाँ।
इसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा देर तक खड़े रहने में भी दिक्कत होती थी, जीना चढ़ने में भी बहुत परेशानी होती थी। फिर ये जब कभी बैठना चाहती थी तो वो सीधे ज़मीन पे नहीं बैठ सकती थी, तो चेयर या तिपाई या कुर्सी पे बैठ पाती थी।
हाँ। अच्छा।
अगर उस पर भी बैठ जाती थी तो पैर इनको फैलाना, तिपाई पे अगर बैठती थी तो पैर फैलाना पड़ता था, मोड़ के नहीं बैठ पाती थी।
ओके। हाँ हाँ।
और उसके बाद फिर इनको खड़े होने में बहुत दिक्कत होती थी, बिना सहारा के बहुत, या किसी चीज़ को पकड़ के, या फिर ये खुद ज़मीन में हाथ लगा के इस तरीके से उठ पाती थी, सीधे नहीं उठ पाती थी।
ओके, तो आपको सहारा देना पड़ता होगा। हाँ। तो जब आपको ये परेशानी हुई थी तो फिर आपने किन डॉक्टर्स को दिखाया?
मैं आप ही के पास आई थी सर।
अच्छा, आप हमारे पास आई सीधे।
जी।
ऐसा बहुत कम होता है कि लोग सीधे होलिस्टिक ट्रीटमेंट के लिए आते हैं। होलिस्टिक ट्रीटमेंट के लिए 99% हमारे पास वो लोग आते हैं जो हर जगह से निराश हो जाते हैं। तो जब आपने यहाँ पे होलिस्टिक ट्रीटमेंट लेना शुरू किया तो आपको किसी तरीके का डिस्कम्फर्ट तो नहीं महसूस हुआ?
जी। नहीं, अच्छा महसूस हुआ।
अच्छा महसूस हुआ। अच्छा, मतलब आपको ये नहीं लगा कि ये कैसा ट्रीटमेंट है?
जी। नहीं नहीं, ऐसा नहीं लगा मुझे बिल्कुल।
नहीं, ऐसा नहीं लगा। अच्छा। तो जब आपने यहाँ पे ट्रीटमेंट लेना शुरू किया तो आपको कितने दिनों में ऐसा लगा कि अब हमें सुधार आना शुरू हो गया है?
करीब 15 दिन बाद मुझे आराम मिलना शुरू हुआ
अच्छा, 15 दिन बाद आपको क्या महसूस हुआ?
कि मैं बैठ सकती हूँ आराम से, ज़मीन में उठ सकती हूँ, ऐसा मुझे महसूस।
हाँ हाँ, आपको ऐसा लगा।
जी।
अच्छा, फिर आपको कितने दिनों बाद लगा कि अब आप पूरी तरीके से ठीक हो गई हैं?
करीब 1 महीने।
एक महीने बाद। तो एक महीने बाद आपको कैसा लग रहा था, क्या महसूस हो रहा था? जितनी भी परेशानियां थी उनमें कैसा महसूस हो रहा था?
मैं आराम से सीढ़ियाँ चढ़ने लगी थी, उतरने लगी थी।
हाँ
पहले मैं एक एक पैर रख के ऐसे चढ़ती थी, अब आराम से, मतलब दोनों पैर जैसे रखने चाहिए वैसे रख के आराम से चढ़ जाती थी जी।
हाँ हाँ, अच्छा अच्छा।
और बैठने में भी कोई दिक्कत नहीं होने लगी।
और किसी तरीके का पेन और टांग में दर्द नहीं होता है?
नहीं नहीं नहीं, पहले बहुत हो रहा था दर्द, पर अब नहीं होता है बिल्कुल।
हाँ, अच्छा। आदर्श जी, फिर इनकी साइकोलॉजी में क्या चेंजेस आए जब ये ठीक हो गई?
तो साइकोलॉजी क्या है, ये तो फिर यही कह रही थी कि अब ट्रीटमेंट की हमें ज़रूरत नहीं है, मैं तो एकदम से ठीक हो गई हूँ। <laughs> और
लेकिन फिर भी मैंने अभी इनको हाँ, पूरी तरह से सुमन जी ठीक हैं, पर फिर भी अभी मैंने इनको एक महीने का ट्रीटमेंट एडवाइस किया है, क्योंकि जो डिफॉर्मिटी है वो पूरी तरीके से ठीक हो जाए और इसके बाद इनको भविष्य में किसी भी तरीके की कोई परेशानी ना हो। तो आपको मैं आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ। आप जीवन भर स्वस्थ बनी रहें और आप इस ट्रीटमेंट में इस तरीके के लोगों को भेजना चाहेंगी?
बिल्कुल सर,
आपका क्या फीडबैक होगा उनको कि किस तरीके का ट्रीटमेंट है और इससे क्या होता है?
यही अच्छा ट्रीटमेंट है और हमको आराम मतलब हुआ है इससे, तो आपको भी होगा।
हाँ
आप जाइएगा वहाँ, वहाँ का ट्रीटमेंट लीजिएगा।
हाँ हाँ,
मैंने एक दो लोगों को एडवाइस भी दिया है, पर अभी आपके पास आए हैं वो लोग कि नहीं आए हैं मैं वो नहीं बता पाऊंगी।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। हाँ, तो ये थी हमारी एक पेशेंट सुमन जी। इनको बहुत ही साधारण बीमारी जिसको स्लिप डिस्क और शियाटिका कहते हैं, ये थी। इस तरीके की बीमारियां होलिस्टिक ट्रीटमेंट के द्वारा बहुत ही आसानी से ठीक हो जाती हैं। वो मैंने अपनी प्रैक्टिस में देखा है कि 90% से भी ज़्यादा इस परेशानी के मरीज इस होलिस्टिक ट्रीटमेंट से पूरी तरह से ठीक हो जाते हैं। मरीजों में ठीक होने का लगने वाला समय ज़रूर अलग अलग हो सकता है। Thank you very much.